NTT भर्ती पर भी आना चाहेंगे और नई अपडेट इसमें यह है कि अगले कल ये फाइल भी फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास पहुंचने वाली है। लगभग 4000 से ज़्यादा पदों पर क्योंकि ये भर्ती होनी है, महिलाएं काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार में बनी हुई हैं और इन दिनों पूरी डिस्कशन भी NTT भर्ती पर हो रही है। अब इसके बाद फाइनेंस ये, ये फाइल भेजी जा रही है, फाइनेंस डिपार्टमेंट से जैसे ही अप्रूवल मिलता है कैबिनेट में ये फाइल बिल्कुल जाने वाली है और वही चार ऑप्शंस विभाग के अधिकारियों की ओर से सरकार के समक्ष रखी जाएंगी जो कि पहले हमने आपके साथ साझा की थी। इसमें जे JbT को भी मौका मिल रहा है, आँगनबाड़ी वर्कर्स को भी मौका देने की बात हो रही है। हालांकि आँगनबाड़ी वर्कर्स को प्रायोरिटी देनी है या नहीं देनी है, इस पर एक तरह से अभी असमंजस की स्थिति बनी हुई है, लेकिन JbT को ज़रूर दिया जा सकता है ये चांस, वो इसलिए भी क्योंकि अभी भी प्री प्राइमरी कक्षाओं को पढ़ाने का काम जेबीटीज ही कर रहे हैं। और देखिए तीसरी बड़ी बात यह है कि जिन महिलाओं ने डिप्लोमा हासिल किया हुआ है उनके लिए एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या रहेगा, भर्ती के नियम क्या रहेंगे, इस पर फिलहाल अभी तक डिस्कशन ही हो रही है, कोई भी चीज़ फाइनल नहीं हो पाई है। हालांकि अधिकारियों की ओर से इतना ज़रूर कहा गया है कि जो कुछ अभी तक तय हुआ है ये फाइल पूरी बनाकर फाइनेंस डिपार्टमेंट अगले कल भेज दी जाएगी और उसके बाद फिर कैबिनेट में भी रखी जाएगी। तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि सभी पहलुओं को लेकर डिस्कशन ज़रूर हो रही है, लेकिन कैबिनेट में जब ये फाइल जाएगी तो ही पता चल पाएगा कि आखिरकार किस ऑप्शन पर मोहर लगती है। क्या आँगनबाड़ी वर्कर्स को मौका मिलेगा, क्या उससे पहले जो जेबीटीज़ को ये भर्ती देने का मौका मिल रहा है क्या उन्हें फिलहाल प्री प्राइमरी कक्षाओं को पढ़ाने का चांस दिया जाएगा, या तीसरी बड़ी बात जो अतिरिक्त ब्रिज कोर्स करवाने की बात हो रही थी उन्हीं महिलाओं से जिन्होंने महज एक वर्ष का डिप्लोमा लिया है और क्योंकि दो वर्ष का डिप्लोमा इसमें कंपलसरी किया गया है एनसीटीई की ओर से, तो उन्हें लेकर यहाँ मोहर लगती है।